वो सब कुछ कर सकता है। और सत्ता न होने पर, अकल कितनी भी अच्छी होने पर भी आदमी कुछ कर नहीं सकता है। इसलिए चाहे अच्छे मार्ग से चाहे बुरे मार्ग से, कणिक बोल रहे हो, सत्ता को पकड़े रखना चाहिए, एक बात। और दूसरी बात, अपनी सत्ता स्थिर कैसे रहेगी इसके लिए सावधान रहना चाहिए। अच्छिद्रश्छिद्रदर्शी स्यात् परेशां विवरानुगः। ध्यान में यह रखना चाहिए महाराज कि हमारे सारे शत्रु अपने आसपास होते हैं और अनेक बार वे अवसर पाकर के हमें गिरा सकते हैं। इसलिए अपने आसपास के लोगों का भी पूरा विश्वास कभी करना नहीं। न विश्वसेद अविश्वस्ते, विश्वस्ते अति न विश्वसे। सत्ता में वही बना रह सकता है जो सबका विश्वास नहीं करता है। जिनका विश्वास नहीं करना चाहिए उनका तो करना ही नहीं चाहिए, लेकिन जो हमें अपने विश्वास पात्र लगते हैं उनका भी विश्वास एक सीमा से अधिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि पता नहीं किसका मन कब बदलेगा। अच्छा, एक बात और है महाराज, कणिक कूटनीति सिखाते हैं धृतराष्ट्र को। वे कहते हैं एक बात और है महाराज, अपने आसपास के लोगों की गलतियां कहां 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 होती है, इसकी जानकारी गुप्तचरों के माध्यम से इकट्ठी करते रहना चाहिए। दिखाना नहीं, लेकिन फाइलें तैयार रखना। परेशान विवरानुगः, ताकि समय आने पर किसी को भी दबाया जा सके और अपनी बुराई किसी के भी ध्यान में नहीं आएगी। इतना सावधान होकर के सब कुछ करना।
गुहेत कूर्मैवांगानि रक्षेद विवरमात्मना। एक बात और है महाराज, सभी दिन समान नहीं होते, कभी अनुकूलता होती है, कभी प्रतिकूलता होती है। जब प्रतिकूलता होती है उस समय कछुए को गुरु बनाना, यानी क्या करना, कछुए के ऊपर जैसी आपत्ति आती है तो कछुआ अपने मस्तक को और अपने हाथ पगों को एकदम कवच के नीचे ढक लेता है और चुपचाप पड़ा रहता है। ध्यान में नहीं आता है कि यहां पर कोई कछुआ आदि है। जब वो देखता है कि अब कोई खतरा नहीं है तब जाकर के वो हलचल आरंभ करता है। उसी प्रकार प्रतिकूलता जब लगती है तब अपनी हलचल करना नहीं। That's the time for survival only. जैसे तैसे दिन निकाल लेना और अनुकूलता आते ही अपनी एक्टिविटी शुरू करना, विश्वास दिखाना, दिखाना, करना नहीं। और एक महाराज, वहेद अमित्रम स्कंदेन, पता होता है कि यह आदमी पापी है, पता होता है कि यह आदमी मेरा बुरा कर सकता है, तब भी प्रतिकूलता के समय उसको अपने कंधे पर लेकर के चलना। साहेब तुम्ही आमचे, साहेब तुम्ही आमचे, तुम्ही तुम्ही म्हणजे तुम्ही सगळं, ऐसा ही करना, उनको सिर पर ढोना। और अनुकूलता के प्राप्त होते ही जैसे कच्चे घड़े को पटक करके फोड़ते हैं उसी प्रकार उसको गिरा करके नष्ट करना, दया नहीं करना। महाराज कणिक कहते हैं धृतराष्ट्र से, राजनीति में दया का कोई स्थान नहीं है। अपना शत्रु जहां पर मिलता है वहां पर उसको खत्म करना। अमित्रो न विमोक्तव्य कृपणम बह्वपि ब्रुवन्। गिड़गिड़ा करके वो आपकी प्रार्थना करेगा, मैं फिर से कभी ऐसा नहीं करूंगा। हाँ, ये सब, ये सब झूठ बातें। उसको खत्म करने में ही सुरक्षा है। कुछ लोगों को डर दिखा करके चुप करना, कुछ लोगों को ले दे करके चुप करना, कुछ लोगों का सम्मान करना, हाथ जोड़ना, उनको बड़ा बड़ा कहना और चुप रखना।
और कुछ लोगों को अपने वाग जाल में फंसा करके रखना, सभी के साथ समान व्यवहार नहीं करना। आगे चल करके जो आपके लिए उपद्रवी सिद्ध हो सकता है उसका नाश कैसे किया जा सकता है, इसकी पूरी पूरी तैयारी करना, लोगों से उसके ऊपर प्रहार करवाना, और जब उनके ऊपर कोई आपत्ति आ जाए जो अपने ही द्वारा लाई गई होती है, तो सांत्वना के लिए, रोने के लिए पहले तुम्हें ही पहुंच जाना। काय राव तुमच्या घरात असं झालं, अरे यानंच करवलं, आप पहुंच जाना। प्रहरिष्यन प्रियम ब्रूयात प्रहरन्नपि भारत। किसी का नाश करते समय भी कटु शब्द का प्रयोग नहीं करना, मीठा मीठा बोल करके गला काटना। महाराज राजनीति ऐसी होती है, ढोंग करने में तो जरा भी कसर नहीं करना, लंबी दाढ़ी जटा बढ़ाना, अलग अलग मालाएं धारण करना, अपने गुप्तचरों को चारों ओर फैला देना, और जिसके जिसके बारे में प्रतिकूल सूचना प्राप्त होती है उसको कैसे नष्ट किया जा सकता है उसकी योजना बनाना। इतना सब करते समय भी महाराज अपने चेहरे की मुस्कुराहट खोना नहीं। गळा कापलाच पाहिजे, पण तो हसता हसता कापला पाहिजे। स्मितपूर्वाभिभाषी स्यात् सृष्टो रौद्रेण कर्मणा। किसी को लगना ही नहीं चाहिए कि यह आदमी इतना बुरा काम कर सकता है, और करके रहना। अच्छा, अपने को अपना आसन टिकाना होता है तो अपने साथ एक गैंग होनी चाहिए, बड़ा समूह होना चाहिए। ऐसे लोगों का झुंड इकट्ठा करना, उनको लालच दिखाते रहना।
आपका ये काम मैं कर दूंगा, आपका ये काम मैं कर दूंगा, आपका ये काम कर दूंगा। काम कभी नहीं करना। लालच दिखाना, खूब बड़ी लालच दिखा करके थोड़ा थोड़ा काम करना। आशाम कालवतीम कुर्यात, क्योंकि एक बार उनके सारे काम हो गए तो आपको कौन पूछने वाला है। इसलिए you must keep people dependent upon you. आशाम कालवतीम कुर्यात, उनको लालच दिखाना, बाद में कहना अरे आपका वो काम मुझे याद है लेकिन मैं दूसरे इस काम में फंस गया था, अच्छा अगले महीने करता हूँ, अगले महीने करता हूँ, थोड़ा थोड़ा करना, बहुत सारा छोड़ देना, बीच बीच में आपत्तियां दिखाते रहना और अपनी सत्ता को जमाए रखना। महाराज ये सब करते समय जब तक सामने डर खड़ा होता नहीं तब तक डरना। सामने भय खड़ा हो ही गया फिर कठोरता से प्रतिकार करना। ये सारे कुछ सूत्र मैं आपको बतला रहा हूं। शत्रु के साथ कुटिलता का व्यवहार किए बिना राजनीति में सफलता प्राप्त नहीं होती है महाराज। अब यहां पर है ना, मुझे समय नहीं है, कणिक के पास बहुत समय था, उसको तो रात भर उपदेश करना था। उसने एक लंबी कहानी भी सुनाई, कैसे एक बारह सिंगे का शिकार बाघ, लोमड़ी, चूहा और नेवला मुंगुस चारों ने मिलकर के किया। लेकिन चालाक जम्बूक ने, सियार ने सबको धोखा देकर के उस बारह सिंगे का पूरा का पूरा मांस केवल अकेले ही भक्षण किया। अनेक दिनों तक अपने परिवार के साथ उसको एंजॉय करता रहा। उसके लिए उसने कैसे कैसे युक्तियां अपनाई, इसका पूरा ब्यौरा दिया है। और उसी का अर्थ यह है, किसी को डराना, किसी के सामने हाथ जोड़ना, किसी की खुशामद करना, किसी को ले दे करके काम करना, लेकिन स्वार्थ अपना सिद्ध करना।
कुटिल नीतिज्ञ कणिक ने यह सारा उपदेश धृतराष्ट्र को किया। अब एक बात और बात बतला देता हूं कि इतने सारे उपदेश की धृतराष्ट्र को आवश्यकता नहीं है, वो इन सब बातों में एक्सपर्ट है। फिर भी उसने रिफ्रेशर्स कोर्स किया है, बातों को समझ लिया, कणिक को दक्षिणा दी, विदा किया। ये सब मैं क्यों बोल रहा हूं? जिन लोगों ने पॉलिटिकल साइंस का अध्ययन किया होगा उनको एक ग्रंथ पढ़ना पड़ता है। उस ग्रंथ का नाम है द प्रिंस। ये मैकियावेली का ग्रंथ है, कूटनीति का। आजकल एक दूसरा भी ग्रंथ है पावर। किस प्रकार की कुटिलताओं के बल पर सिंहासन को स्थिर किया जाता है, इसके सारे उल्टे सीधे उपाय इन ग्रंथों में आपको मिलेंगे। मैंने मैकियावेली पढ़ा और जब मैंने कणिक पढ़ा तो मेरे ध्यान में आ गया कि अरे मैकियावेली पूरा का पूरा कणिक को पढ़ करके लिखा गया ग्रंथ है। प्रिंस, कूटनीति के ये सूत्र हैं। हम लोगों को अपने जीवन में इस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए क्या? बिल्कुल नहीं करना चाहिए। महाभारत आपको सावधान करता है कि आप इस प्रकार की कुटिलता किसी के साथ मत करना, अंततोगत्वा उसके कारण आपका अकल्याण ही होना है। फिर यह सुनाया क्यों जा रहा है? वो इसलिए सुनाया जा रहा है कि आपको इसका आचरण नहीं करना है, लेकिन इस प्रकार का आचरण करने वाले लोग आपको आमने सामने मिलने वाले हैं और आप भोले बनकर के रहेंगे तो उन लोगों के झांसे में आप आ जाएंगे। इसलिए लोगों को कैसे पहचानना, राजनीति में अनेक मुखौटों से काम चलता है। धृतराष्ट्र का यह मुखौटा है। और प्राचीन धृतराष्ट्र की बात छोड़ दीजिए, आजकल भी आपको धृतराष्ट्र मिल जाएगा, आजकल भी आपको दुर्योधन मिलेगा, कर्ण मिलेगा, धर्मराज मिलेंगे, शकुनी भी मिलेगा। इन सबको पहचानने के लिए यह महाभारत का ज्ञान उपयोगी है, नहीं तो आप जीवन में धोखा खाए बिना रहेंगे नहीं। कितने लोगों को मैं जानता हूं जो यही कहते हुए रोते रह गए कि कभी लगा नहीं था कि यह आदमी इस प्रकार का व्यवहार करेगा। एग्जैक्टली मनुष्य को पहचानने का विवेक जागृत करने के लिए mahabharat है। कणिक ने धृतराष्ट्र को यह सब सिखाया और धृतराष्ट्र ने इस प्रकार का षड्यंत्र निश्चित कर लिया। पांडवों की कीर्ति बढ़ती जा रही थी। धृतराष्ट्र उनको किसी प्रकार खत्म करना चाहता था। दुर्योधन आकर के बार बार धृतराष्ट्र के पास रोता है, आपने युधिष्ठिर को युवराज बना दिया, आपके चले जाने के पश्चात राजा वो बनेंगे, तो मेरे परिवार के लोग क्या उसका मांगा हुआ टुकड़ा खा करके रहेंगे? आदि आदि गंदी गंदी बातें ये दुर्योधन अपने अंधे पिता को सुनाता है रोज। आपने मेरा क्या विचार किया, आपने मेरा क्या कल्याण किया। धृतराष्ट्र उनको बतलाता है कि भैया देखो, जो तुम्हारे मन में है वही मेरे मन में है, लेकिन मेरे ऊपर भीष्म का दबाव है, मेरे ऊपर विदुर का दबाव है, मैं अपने मन से सब नहीं कर सकता हूं। तो दुर्योधन ने एक बात कही, किसी प्रकार आप इन पांडवों को कुछ महीनों के लिए हस्तिनापुर से बाहर भेज दीजिए। हस्तिनापुर में इनको खत्म करना कठिन है, लेकिन कहीं बाहर इनको भेज करके इनका सफाया किया जा सकता है। विस्तार का समय नहीं है मित्रों। चिकनी चुपड़ी बात करने में अत्यंत बड़ा एक्सपर्ट ये धृतराष्ट्र रोज प्रणाम के लिए आने वाले पांडवों के पास बात करता है कि अरे आपकी माताजी को तीर्थ यात्रा कराई कि नहीं आपने, और सावन का महीना है, अपने यहां पर पास में वारणावत का इतना बड़ा शिवजी का स्थान है, अरे वास्तव में आपको चातुर्मास वहां पर रह करके मां के हाथों से अभिषेक आदि करवाना चाहिए, दान धर्म करवाना चाहिए। बड़े दुखमय दिन काटे हैं आपकी मां ने। पुत्रों का कर्तव्य होता है उनको यात्रा कराना, उनसे दान धर्म कराना। कितनी बढ़िया भाषा है इसकी, बोलो। मन में काला है।
आखिर वारणावत जाने का निश्चय किया। मौज की बात बतलाता हूं। पांडवों का वारणावत जाना निश्चित हुआ। इधर दुर्योधन ने अपने मित्र, उसका एक मित्र था आर्किटेक्ट, उसका नाम पुरोचन, उसको भेज करके वहां पर लाक्षागृह बनवाया, जो बाहर से तो बड़ा सुंदर आकर्षक भवन लगे, लेकिन जिसको एक स्थान पर आग लगाने पर तुरंत पूरा का पूरा भवन जलने लग जाए। लाक्षादिकों को, ज्वलनशील पदार्थों को मिला करके ये सब बना है। कितनी कितनी बातें आपको बताऊं। पांडवों को जब विदा किया गया, वारणावत का प्रसंग ऐसा था कि पांचों पांडव अपनी मां के साथ जल करके समाप्त हो जाते, लेकिन पांडवों का एक हितचिंतक हस्तिनापुर के मंत्रिमंडल में बैठा था, जिनका नाम था महात्मा विदुर। अब विदुर जी को इस बात का पता है कि मेरे ऊपर भी गुप्तचरों की छाया है, इसलिए वे पांडवों के पास जाकर के कुछ बात नहीं कर सकते थे, पांडवों को बुला करके नहीं बात कर सकते थे। बुद्धिमान विदुर जी ने क्या किया, पांडवों को जब वारणावत के लिए विदा किया जा रहा था, मुझे मां का कर्तव्य क्या बतलाना है, तो विदुर जी ने धर्मराज युधिष्ठिर का हाथ अपने हाथ में लेकर के थोड़ा दबा करके उसके कान के पास केवल दो वाक्य कहे, अग्नि से सावधान रहना। और ये उन्होंने यावनी भाषा में कहे, अग्निर्भयाच्च भेतव्यम। भीड़ थी, किसी के ध्यान में कुछ नहीं आया। कुंती माता क्या वस्तु है मैं दिखलाना चाहता हूं आपको। वारणावत पहुंचने के पश्चात कुंती माता ने धर्मराज युधिष्ठिर से पूछा, भीड़ में विदुर चाचा ने तुम्हारे कान के पास क्या संदेश दिया? किसी के भी ध्यान में नहीं आया था, पांडवों के भी ध्यान में नहीं आया था। उतनी भीड़ में भी कुंती माता की दृष्टि कितनी पैनी है, ध्यान रखो। अरे तभी तो वो अपने पुत्रों का उद्धार कर सकी। तब युधिष्ठिर ने कहा, मां, विदुर चाचा ने कहा है कि अग्नि से सावधान रहना।
विस्तार नहीं करता हूं। पांडवों ने लाक्षागृह को पहचान लिया था, पांडव मूर्ख नहीं थे, लेकिन पांडवों ने विचार किया कि अब नहले पर दहला करना ही आवश्यक है। लाक्षागृह को पहचानने पर भी हमने पहचाना नहीं, इस प्रकार का उन्होंने व्यवहार रखा। विदुर जी के द्वारा भेजे गए व्यक्ति ने सुरंग खुदवा लिए। विस्तार नहीं करता हूं। और अमावस्या की रात्रि में यह पुरोचन आर्किटेक्ट जिसने ये लाक्षागृह बनाया था, उसी के घर को आग लगा करके भीमसेन ने लाक्षागृह को जलाना आरंभ कर दिया और विवर में से भाग निकले। आग लग गई, आग लग गई, हो हल्ला मचा, सब लोगों को बड़ा बुरा लगा। धन्य है विदुर जी। विवर में से जैसे ही पांचों पांडव कुंती माता को साथ लेकर के गंगा जी के तट तक आकर के बाहर निकलते हैं, वहां पर एक नौका मिलती है। यह नौका यंत्र से चलने वाली है। उस नौका को चलाने वाले ने तुरंत धर्मराज के सामने आकर के सांकेतिक शब्द बताया और विदुर जी का संदेश दे दिया कि आप भाग जाइए, भूमिगत हो जाइए, भाग जाइए। और नौका में बैठ करके पांडवों ने गंगा जी को पार किया। गंगा जी को पार करके पांडव उस किनारे पहुंच गए हैं जंगल में। इधर वारणावत में लाक्षागृह जल रहा है। सबको लगा मां के साथ पांडव जल गए। धृतराष्ट्र बहुत रोया, झूठ मूठ का उसकी तो योजना थी। उसने कहा कि मेरी भाभी और ये सब मेरे भतीजे, इन सब के लिए खूब दान धर्म करो, उनकी चित, उनकी आत्मा को शांति मिलनी चाहिए। पांडव भाग गए। ये वारणावत का एक प्रसंग ऐसा है जिस एक प्रसंग से पांचों भाई और भगवती कुंती माता सहित सबका सब परिवार खत्म हो सकता था।
पांडव इसमें से बच निकले, इसका कारण महात्मा विदुर जी की बुद्धिमत्ता है। वैसे विदुर जी कौरव सभा के मंत्री है, लेकिन अंतरंग में धार्मिक है, इसलिए पांडवों के हितैषी है। उनकी योजना के कारण पांडवों को बच निकलना संभव हुआ। हस्तिनापुर में वास्तव में रोने वाला एक ही व्यक्ति था। धृतराष्ट्र जो रोया, उसने जो शोक किया, वो तो ढोंग था। ये तो हत्या का पूरा षड्यंत्र उसी का था। लोगों को दिखावे के लिए वो रो रहा था। विदुर जी भी रोए, ये दिखाने के लिए कि मुझे पता नहीं है। झूठ मूठ में विदुर जी रोए धृतराष्ट्र के सामने, क्योंकि विदुर जी को पता है कि पांडवों का कुछ बिगड़ा नहीं है। सच्चा रोने वाला पूरी हस्तिनापुर नगरी में एकमात्र भीष्म है। भीष्म बहुत रोए। ये सारे पांडव मेरे कुरुवंश की कीर्ति पताका थे, उनके साथ इतना बड़ा घात होना, भीष्म अपने कमरे से बाहर नहीं निकल रहे, रात दिन शोक में है। तब जाकर के विदुर जी ने भीष्म से मिलकर के कहा, दादाजी आप शोक मत कीजिए, आपके प्रिय पांडव जीवित हैं, कुंती माता सहित वे सब लोग बच चुके हैं। और फिर विदुर जी ने सारी बात भीष्म को समझा दी कि घटना इस प्रकार की घटी थी। चिढ़ करके भीष्म ने कहा, विदुर यदि तुम्हें यह बात पता थी तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई? विदुर जी ने कहा, राजनीति मैंने आपसे ही सीखी है, इसलिए कौन सी बात कब बतलाना और कब तक नहीं बतलाना इसका मुझे ज्ञान है। बच निकल गए पांडव। अब इस पूरी यात्रा में पांडव जब दौड़े हुए जा रहे हैं, हम लोगों को केवल महत्वपूर्ण बातें देखनी है।
हिडिंबा नाम की राक्षसी के साथ। इस वन में ही भीमसेन का विवाह हुआ। भीमसेन ने हिडिंबासुर को समाप्त किया। आगे चल करके एक चक्रा नगरी की ओर जब जा रहे हैं पांडव, तो बीच में एक प्रसंग होता है। पांडवों का वेश वनवासी का है। अंगारपर्ण के साथ अर्जुन का युद्ध हुआ। ये अंगारपर्ण चित्ररथ नाम का गंधर्व है। अर्जुन ने उसके रथ को जला दिया, उसका पराभव किया। इस अंगारपर्ण ने अर्जुन से एक बात कही, पार्थ, आज तक मुझे कोई पराभूत नहीं कर सका, केवल तुम ही कर सके हो। और इसका मुख्य कारण यह है, विद्या तो तुम्हारी अक्षुण्ण है ही, तुम्हारे ब्रह्मचर्य का साधन बड़ा उत्तम है। मैं तुमसे मैत्री करता हूं, लेकिन मैं तुम्हें एक परामर्श देना चाहता हूं पार्थ। इतने पुरुषार्थी हैं आप, इतने पराक्रमी हैं आप, इतने सज्जन भी हैं आप, क्या दर दर भटक रहे हैं? राज्य आपका होने पर भी अपने को बचाते हुए आपको इस प्रकार वन में से घूमने पड़ा, घूमने की बारी आती है। यह कैसा दैव दुर्विलास है? और अर्जुन ध्यान रखना, इसका एकमात्र कारण है आपके ऊपर sadhguru का छत्र नहीं है। जिस मार्ग से आप जा रहे हैं उसी मार्ग में आगे उत्कोचक नाम का तीर्थ है। धौम्य महर्षि का वहां पर निवास है। आप धौम्य महर्षि को अपने कुलगुरु के रूप में स्वीकार करो, उनका आशीर्वाद लो, उनकी कृपा छाया आपके ऊपर रहेगी। आपका सब कुछ जो चला गया है वापस आपको मिलेगा, आपके ऊपर गुरु कृपा बरसेगी। यह सलाह दी है अंगारपर्ण ने और मैत्री में दी है।
आश्चर्य की बात यह है कि आगे चल करके भगवान वेदव्यास जी महाराज ने भी यही बात कही और इसका परिणाम धौम्य महर्षि को जैसे ही पांडवों ने अपने कुलगुरु के रूप में स्वीकार किया, बस पांडवों का भविष्य यहां से बदलने लग गया। यहां से आप देखेंगे पांडवों के सारे कल्याण की चिंता का वहन धौम्य महर्षि करते हैं, जो पांडवों के कुलगुरु है। मार्ग में भीमसेन के द्वारा हिडिंब नाम के फॉरेस्ट ऑफिसर को मारा गया, उसी प्रकार बकासुर को मारा एक चक्रा नगरी में। हफ्ते लेकर के लोगों को कष्ट देने वाले ये सारे पापी पांडव इनका सफाया करते हुए आगे चलते हैं और आकर के पहुंचना है उनको पांचाल नगरी में, क्योंकि वहां पर द्रुपद की कन्या द्रौपदी के स्वयंवर का आयोजन किया गया है। ब्राह्मण वेद मधीयानः, ब्राह्मण का रूप धारण किए हुए हैं पांडव। कुंती माता उनके साथ हैं। एक कुम्हार की कार्यशाला में उनको स्थान मिला है। कुल मिलाकर के द्रौपदी के स्वयंवर का यह कार्य चौदह दिनों का कार्य है। रोज उत्सव में अनेक बातें चलती है और अंतिम दिन स्वयंवर होने वाला है। पांडव केवल निरीक्षण कर रहे हैं और ऐसी स्थिति में वह दिन आया। यह प्रसंग बहुत महत्वपूर्ण है। महाराज द्रुपद के पुत्र धृष्टद्युम्न मंच के ऊपर अपनी बहन द्रौपदी के सहित आकर के खड़े हो जाते हैं। द्रुपद की कन्या होने के कारण उनका नाम द्रौपदी है। पांचाल देश की राजकन्या होने के कारण वे पांचाली कहलाती है। वैसे मूल उनका नाम कृष्णा है।
स्वागत सब राजाओं का किया गया है। एक और विप्रों के बैठने का स्थान है, पर्दे के पीछे महिलाओं के स्थान है। और यहां पर आकर के धृष्टद्युम्न ने एक बड़ी सटीक घोषणा की है जो जानना बड़ा आवश्यक है। यह इसलिए जानना आवश्यक है कि सामान्यतया लोग इस प्रकार कहते हैं कि इस प्रसंग में द्रौपदी ने कर्ण का अपमान किया। द्रौपदी ने केवल इतना ही कहा कि मैं सूत पुत्र को माल्यार्पण नहीं करूंगी। मूल घटना ऐसी है कि कर्ण को वहां पर खड़ा होना ही नहीं चाहिए था। पूरा प्रसंग देखने पर ध्यान में आएगा। यंत्रम वैहाय संचापि कारयामास कृत्रिमं दृढ़ं धनुर्नानम्य कारयामास भारत। तेन यंत्रेण समितं राजा लक्ष्यं चकार सा। इदं सज्जं धनुः कृत्वा सज्जैरेभिश्च सायकैः अतीत्य लक्ष्यं यो वेद्धा स लब्ध्वा मत्सुतामिति। इति सद्रुपदो राजा स्वयंवरमघोषयत्। यह स्वयंवर एक पण को पूर्ण करने पर विवाह होने वाला था। ऊपर एक मत्स्य टंगा हुआ है, नीचे पांच बाण और धनुष रखे हुए हैं और प्रतिबिंब को देख करके उस मत्स्य का वेध करना है। द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न ने यह घोषणा कर दी, इदं धनुर्लक्ष्यमिमे च बाणा शृण्वन्तु मे भूपतयः समेताः छिद्रेण यन्त्रस्य समर्पयध्वं शरैश्चितैर्व्योमचरैर्दशार्धैः। एतन्महत्कर्म करोति यो वै कुलेन रूपेण बलेन युक्तः तस्याद्य भार्या भगिनी ममेयं कृष्णा भवित्री न मृषा ब्रवीमि।
धृष्टद्युम्न ने घोषणा करते समय पहली बात यह कही है कि कोई भी कुलीन शूर पुरुष आकर के इन बाणों की सहायता से यह मत्स्यवेद करता है तो उसे मेरी बहन माल्यार्पण करेगी। कुलीन, अब कर्ण कुलीन है नहीं, ये कर्ण को स्वयं को पता है, अन्य तो कोई कर सकने वाला था नहीं, कोई कर पाया नहीं। कर्ण जब उठे तो कर्ण ने उस धनुष के ऊपर बाण को चढ़ा भी लिया। द्रौपदी ने केवल तीन शब्दों का उच्चारण किया है, नाहम वरयामि सूतम, मैं सूत पुत्र के गले में माल्यार्पण नहीं करूंगी। आगे चल करके हमारे देश के साहित्य की ये बात बतलाते हैं कि द्रौपदी ने कर्ण का अपमान किया। कर्ण का इसमें क्या अपमान हुआ, जो घोषणा पहले की चुकी है। यदि किसी बैंक में कोई सर्विस के लिए विज्ञापन निकलता है और यदि ये कहा जाता है कि भाई ये अनुसूचित जातियों के लिए है, और वहां पर जाकर के कोई पंडित आवेदन भरता है, तो सामने वाला ऑफिसर यदि ये कहेगा कि पंडित जी आपने कैसे भरा, ये आपके लिए है ही नहीं, तो जैसे वहां पर उस ऑफिसर की गलती नहीं है, क्योंकि इट्स ऑलरेडी डिक्लेयर्ड कि ये स्थान अनुसूचित जातियों के लिए है। उसी प्रकार यहां पर जब यह कह दिया गया कि यह कुलीन लोगों के लिए है, अब कर्ण को स्वयं का कुल पता नहीं है, यह द्रौपदी का दोष नहीं है। अच्छा, द्रौपदी ने चौथा वाक्य नहीं कहा, चौथा शब्द नहीं कहा, नाहम वरयामि सूतम, इसमें कौन सी बात गलत थी? अच्छा, वो उस समय वहां पर नहीं कहती तो कब कहती? नहीं तो बाद में तो आप लोग बोलते कि उसको पहले बोलना चाहिए था, इसलिए वो बोल दी। कर्ण चिढ़ करके स्वयं।